Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय मैं जो रीडिंग लेकर आई हूँ वर्गो के लिए लेकर आई हूँ, यानी कि अगर आप वर्गो हैं, कन्या राशि के हैं, तो ये रीडिंग जो है वो आपके काम की होने वाली है। इस मंथ में आपकी एनर्जीज क्या होने वाली है, आपके पर्सन के साथ क्या होने वाली। तो दो कार्ड लूँगी मैं, आपके पर्सन क्या कार्ड आपके लिए, आपकी तरफ से कार्ड लूँगी आपके पर्सन के, दोनों की एनर्जीज क्या होने वाली है इस मंथ में और क्या सिचुएशन होने वाली है, आगे क्या कुछ होने वाला है, इस चीज़ को देखेंगे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा वर्गो, एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। तो देखते हैं सभी वर्गो वालों की एनर्जीज भाई मैच करती है तभी इस एनर्जीज को लीजिएगा, क्योंकि सारे वर्गो जितने भी हैं इस वर्ल्ड में, दुनिया में कितने वर्गो होंगे, हर किसी के साथ एक जैसे एनर्जीज मैच कर जाए भाई इतना पॉसिबिलिटीज़ नहीं बनेगी। हाँ, अगर आप पर्सनली तौर पर बात करना चाहते हो तो अलग बात है, तो इसलिए उस चीज़ को ध्यान में रखकर एनर्जीज़ को चेक करें। तो नाम ले लीजिएगा वर्गो, जो भी है आपके पर्सन उनका नाम ले लीजिएगा। कार्ड मैंने सफल कर लिए हैं और देख लेते हैं उनकी एनर्जीज़ अभी क्या हो रही है आपके लिए, क्या कुछ चल रहा है। भाई भाई कार्ड तो एनर्जीज़ तो बहुत पॉजिटिव आ रही है वर्गो, बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही है कार्ड में। शादी वादी होने वाली है आपके पर्सन के साथ, अगर आपको शादी करनी है तो यहाँ पर बड़ी ब्यूटीफुल सी एनर्जीज आ रही है मैरिज को लेकर। भाई जितने भी वर्गो वाले हैं, मैं आपसे बोलूँगी आपके कार्ड के अकॉर्डिंग आपकी शादी आपके पर्सन के साथ बहुत जल्द तय होने वाली है। लव मैरिज का इस समय कार्ड के अकॉर्डिंग लव मैरिज का योग है। अब आप इस एनर्जीज को देखिए, ये एनर्जीज लव मैरिज को भी बता रही है, ये एनर्जीज रियूनियन को भी बता रही है। कोई बहुत ही पुराना पास्ट का पर्सन जिसके साथ आपका प्यार था, बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था, लेकिन वो पर्सन के साथ आपके रिलेशनशिप ब्रेक हो गया था। ऐसी एनर्जीज यहाँ पर आ रही है कि वो पर्सन वर्गो आपकी लाइफ में लौट कर आ रहा है, बहुत तेज़ी से कनेक्ट हो रहा है। दूसरा, मैरिज को लेकर भी बहुत चांसेस बन रहे हैं। तो भाई मैरिज को लेकर अगर आपने बात कर रखी है, फैमिली राजी नहीं हो रही थी, पर्सन जो है वो आ, क्योंकि देखो इन पर्सन की जो फर्स्ट एनर्जीज आई ना, उस एनर्जी से मुझे हैप्पीनेस नज़र आ रही है। मतलब जैसे कि आपके पर्सन समझ रहे हैं, जान रहे हैं, क्योंकि ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, ठीक है वर्गो। और दूसरी चीज़ यहाँ पर शादी को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं आपके आगे आने वाले समय में आपकी मैरिज इनके साथ हो सकती है, फिक्स होना तो दूर की बात है, मुझे होती हुई दिखाई दे रही है, चांसेस बहुत ज़्यादा, लव मैरिज का योग बन रहा है। दूसरी चीज़, अगर आप वर्गो राशि वर्गो हैं, ठीक है, वर्गो राशि के हैं, आप कन्या राशि के हैं मतलब, तो कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में आपके और आपकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आपके पर्सन के साथ आपके मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी। पिछले कुछ टाइम से कुछ ऐसी चीज़ें हो रही थी जिसमें आ, आप लोगों के बीच में, आपके और आपके पर्सन के बीच में लड़ाइयाँ, झगड़े, आर्ग्यूमेंट्स, एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करना, या पर्सन का एकदम साइलेंस बैठ जाना, बात नहीं करना, है ना। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा वर्गो दिखाई दे रही थी। तो अभी जो मंथ आ रहा है और जो आगे आने वाला टाइम आ रहा है, मैं तो आपसे ये बोलूँगी कि भाई समय बहुत अच्छा आपके लिए आ रहा है एनर्जीज में, लेकिन यहाँ पर थर्ड पार्टी का प्रॉब्लम है वर्गो, थर्ड पर्सन का प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम यहाँ पर शो हो रहा है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर ये है कि लेकिन पर्सन आपके लिए आ, मैंने बोला ना कि आपके पर्सन की एनर्जीज बहुत एक्टिव है, तो कोई ना कोई सॉल्यूशन पर्सन की साइड से निकलता हुआ दिख रहा है, ठीक है। मतलब ऐसा लग रहा है इस एनर्जीज को देखकर कि हाँ भाई वो तो राज़ी हैं शादी को भी, लव को भी, रियूनियन को भी, कॉन्टैक्ट को भी, सारी चीज़ें यहाँ पर दिख रही है। लेकिन थर्ड पर्सन का जो सिचुएशन दिख रही है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है। तो प्रॉब्लम्स है, मैंने बोला है कि प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है, तो उसके लिए आप उपाय कर सकते हैं, उसको इतना स्ट्रेस में लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आगे आने वाले समय में ये जो चीज़ें हैं वो ठीक होती हुई भी दिखाई दे रही है। <clears throat> तो और कुछ कार्ड्स भी देख लेते हैं को। अब मैं पर्सन की तरफ से मैंने कार्ड ले लिए हैं, आपकी तरफ से भी कार्ड ले लेती हूँ। स्ट्रेस स्ट्रेस क्यों कर रहे हैं वर्गो आप? स्ट्रेस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है। कन्या राशि वाले, आप लोगों की एनर्जीज यहाँ पर आ रही है कि आप स्ट्रेस कर रहे हो, रिलेशनशिप में बहुत डिफ़िकल्टीज हो रही हैं, मुझे लग रहा है पास्ट याद आ रहा है, भूल नहीं पा रहे हो पास्ट को। ओ my God, silence, ये जो एनर्जीज आ रही है, क्योंकि क्रॉस वॉचेस भी हो सकती हैं गाइज ये एनर्जीज। I hope अब आपको रीडिंग कार्ड दिख रहे होंगे। देखिए भाई, पर्सन तो साइलेंस है आपके एनर्जीज के अकॉर्डिंग, बिल्कुल साइलेंस है ना, और कहीं ना कहीं आप भी, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। ये जो कार्ड है यहाँ पर मुझे ये बता रहा है आपके और आपके पर्सन के बीच में कम्युनिकेशन हो ही नहीं रहा है, ऑफ पड़ गया है। और अगर कुछ है भी ऐसा कि भाई बात बात हो रही है तो कोई क्लियरिटी नहीं मिल रही है, मतलब बात क्या, झगड़े ज़्यादा हो रहे हैं, चीज़ें ठीक नहीं हो रही, मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत हो गई है। पर्सन से कुछ भी बात करो तो कहीं ना कहीं आ, वो आंसर ऐसा दे देते हैं जिसमें आप परेशान होते हो। फ़ोन भी उन्होंने हो सकता है कि स्विच ऑफ करके रख दिया हो तो भी साइलेंस एनर्जी से ब्लॉक कर दिया हो, है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर एक भी चीज़ ये भी देख रही हूँ कन्या राशि वालों, क्योंकि स्ट्रेस मेरे को दिख रहा है आपके रिलेशनशिप में, तो कांटेक्ट होगा आपका, क्योंकि पर्सन की एनर्जीज बहुत अच्छी है। आप, आपका क्या है, मुझे एनर्जीज आपकी वर्गो दिख रही है कि आप अपने पर्सन को बहुत ज़्यादा याद करते हो, ठीक है। आप दूसरी चीज़, आप इनका प्यार खोना नहीं चाहते हो, किसी भी कीमत पर आप इनको खोना नहीं चाहते हो। हालांकि आप दोनों के बीच में कुछ चीज़ें ऐसी भी हुई हैं जो जि, जिसकी वजह से आप लोग का जो रिलेशनशिप है उस मतलब एक दूसरे पर होता है ना कि ट्रस्ट बहुत बड़ी चीज़ होती है, है ना। ट्रस्ट इशू आ गया है आपके रिलेशनशिप में, ट्रस्ट इशू आ गया है, थर्ड पार्टी इशू है, ट्रस्ट इशू है, बर्डन बहुत है एक दूसरे को पहले जैसे पास्ट में, क्योंकि आप पास्ट को याद कर रहे हो, पास्ट का वो प्यार, पास्ट की वो मैरिज, कहीं कहीं लग रहा है कि आपकी दोनों की मैरिज हो चुकी है बट आपने उस मैरिज को अभी भी छुपा के रखा है, पब्लिश नहीं किया। एक समय आया था कि जब आपने मैरिज की थी, आप एक दूसरे के सपोर्ट में थे, है ना, एक एक प्लानिंग की थी कि हाँ हम ज़िंदगी भर साथ रहेंगे, पर आज वो स्थिति आपकी एकदम ऐसी हो गई है जिसको सोच सोच कर ओवर थिंकिंग कर रहे हो आप, स्ट्रेस ले रहे हो। तो ये चीज़ में मैं आपको बोलूँगी कि नहीं लेना है। जो मंथ आ रहा है बहुत खुशियों भरा मंथ है ये, और हैप्पीनेस इसमें चेंजेस होंगे, क्योंकि पर्सन की तरफ से मैंने बोला कि कुछ ऐसी भी सिचुएशन हो सकती है जिसमें सडन कांटेक्ट हो, क्योंकि ये पर्सन भले ही नो कांटेक्ट स्थिति में है लेकिन अपनी लाइफ में ये हैप्पी नहीं है। ये अपनी लाइफ में जब तक हैप्पी नहीं होंगे जब तक आप दोनों साथ में नहीं होंगे, क्योंकि ये पर्सन आपको चाहते हैं, आपके साथ रहना चाहते हैं। साइलेंस कम्युनिकेशन जो ये वाला कार्ड है, ये कार्ड का दी एंड होने वाला है। मतलब आपका जो कांटेक्ट ऑफ हो गया है, साइलेंस हो चुका है, वो ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। एक दूसरे के प्रति जिम्मेदारियां निभाने वाले हो, है ना, एक दूसरे के प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने वाले हो, जिम्मेदारियां निभाने वाले हो, तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। तो चलिए अभी आपके पर्सन की तरफ से मैसेज देख लेते हैं कि क्या मैसेज है। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और क्योंकि अभी मैं आगे नेक्स्ट मंथ की रीडिंग डालने वाली हूँ चैनल पर बहुत सारी, सो सब्सक्राइब करके रखिएगा, फॉलो करके रखिएगा। और अगर आपको पर्सनली कांटेक्ट करना है मुझसे तो मेरा एक नंबर है nine five four zero one one nine six five zero. इस नंबर पर मैसेज करके आप अपनी रीडिंग बुक कर सकते हैं। तो पर्सन की साइड से मैसेज निकाल लेती हूँ, एक मैसेज निकालती हूँ मैं आपके साइड से। तो ये वाला कार्ड तो मैं ले लेती हूँ आपकी साइड से, ठीक है। हम्म, आप बात करने की कोशिश कर रहे हो मुझे लग रहा है अपने पर्सन से, लेकिन कांटेक्ट हो नहीं पा रहा है। किस चीज़ किसी चीज़ का फियर भी हो रहा है मुझे लग रहा है आपको कि कहीं ना कहीं जो रिलेशनशिप है वो ख़राब ना हो जाए। थर्ड पर्सन की वजह से प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप फियर में भी हो। दूसरी चीज़, आप इनको बहुत ही ज़्यादा चाहते हो वर्गो, बहुत ज़्यादा, और ये पर्सन के साथ आप अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हो। और कहीं कहीं मुझे ये भी लग रहा है कि आप इनको बहुत ज़्यादा कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो बट कांटेक्ट हो नहीं पा रहे हैं। सो पेशेंस रखिए, मैं आपको आंसर दे देती हूँ जो आपका मैसेज निकला है कि भाई आपका कांटेक्ट होगा इनके साथ। जो मैंने बोला ना आपसे कि जो साइलेंस कम्युनिकेशन है ना, ये अभी है, बट ये सिचुएशन चेंज हो जाएगी आपकी। पर्सन की तरफ से भी एक कार्ड ले लेते हैं, वो क्या कह रहे हैं उनकी भी सुन लेते हैं।
भाई पर्सन की तरफ से जो कार्ड आया है उसमें जो मैसेज निकल कर आया है वो पूरी तरीके से अपनी ज़िम्मेदारी निभाने को तैयार हैं आपके प्रति। मैंने बोला ना, फर्स्ट कार्ड को देखकर ही मैं समझ गई थी कि ये पर्सन तो पूरी तरीके से आपकी लाइफ में आने को रेडी है। आपके अलावा इस इंसान को कोई पसंद नहीं है, कोई प्यारा नहीं है। जितना आपके साथ ये कंफर्टेबल महसूस करते हैं इतना किसी के साथ नहीं। तो कहीं ना कहीं कुछ उम्मीदें जुड़ी हैं आपकी इनसे, इनकी आपसे, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो फिर पर्सन जो है वो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि भाई मैं पूरी तरीके से अपना जिम्मेदारी निभाऊंगा या निभाऊंगी। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं आपके पर्सन। तो यहाँ पर पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने की बात कर रहे हैं पर्सन, और दूसरी तरफ आप जो है वो एक फियर में हो कि भाई कहीं रिलेशनशिप ख़राब ना हो जाए। तो नहीं होगा रिलेशनशिप ख़राब, टेंशन करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। हैप्पी रहो, चीज़ें हैप्पी रहने से बहुत तेज़ी से आपकी तरफ पॉजिटिविटी आती है। So guys I hope so connect की होगी मेरी ये रीडिंग, और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर लीजिएगा मुझे, ताकि पता चल जाए मुझे कितना रेजोनेट करा है आपको। तब तक के लिए खुश रहिए, ध्यान रखिए and take care, bye bye.